कोरोना वैक्सीन के आने पर राहत के बीच अब एक नया संकट गहराता दिखाई दे रहा है। कोरोना महामारी के साथ ही अब देश के कई राज्य पक्षियों की महामारी बर्ड फ्लू की चपेट में आ गए हैं। पक्षियों की मौत के बाद छह राज्यों में अलर्ट जारी है। आपको बता दें कि इंदौर, मंदसौर, खरगोन, उज्जैन, देवास, नीमच और सीहोर में कोई मृत मिले हैं। वहीं बर्ड फ्लू को केरल ने राजकीय आपदा घोषित कर दिया है। वहीं अगर हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के बरवाला क्षेत्र में रहस्यमय तरीके से मर रही मुर्गियों की वजह से इलाके में एवियन फ्लू का भय है। यहाँ करीब एक लाख मुर्गी और चूजों की मौत हो चुकी है। मुर्गियों के रहस्यमय तरीके से मरने का सिलसिला 5 दिसंबर से शुरू हुआ था। बता दें कि बरवाला क्षेत्र के 110 मुर्गी फार्मों में से लगभग दो दर्जन फार्मों में मुर्गियों की रहस्यमय तरीके से मौत हो चुकी है। मुर्गियों की मौत के बाद अब पंचकुला जिला प्रशासन हरकत में आया है। राज्य के पशुपालन विभाग ने प्रभावित फार्मों में पाई गई मृत मुर्गियों के 80 सैंपल इकट्ठे करके जांच के लिए जालंधर के रीजनल डिजीज डायग्नोस्टिक लेबोरेटरी में भेजे गए हैं। आपको बता दें कि हरियाणा, हिमाचल, मध्य प्रदेश, राजस्थान और केरल में अब तक चौरासी हजार सात सौ पचहत्तर पक्षियों की मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश में अब तक 200 से ज्यादा पक्षियों की मौत हो चुकी है। वहीं हिमाचल, मध्य प्रदेश, राजस्थान और केरल में बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है, जबकि हरियाणा और गुजरात में पक्षियों के सैंपल जांच के लिए भोपाल भेजे गए हैं। हिमाचल प्रदेश के पोंग डैम वेटलैंड में मृतक पक्षियों का आंकड़ा 2000 के पार हो गया है। इसमें इंदौर और मंदसौर की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सभी जिलों को अलर्ट किया गया है। कहीं भी पक्षी मृत मिले तो सैंपल भेजे जाएं। जहां मृत पक्षियों की रिपोर्ट पॉजिटिव मिल रही है वहां पोल्ट्री फार्म के भी सैंपल लेने को कहा गया है। मध्य प्रदेश पशुपालन विभाग के संचालक डॉक्टर आर के रोकड़े कहते हैं कि मध्य प्रदेश में राजस्थान के सीमावर्ती हिस्सों से बर्ड फ्लू आया है। हम पूरे प्रदेश में नजर रख रहे हैं। आपको यहां बता दें कि पक्षियों के मरने का पहला मामला 28 दिसंबर 2020 को सामने आया था। मौतों का कारण बर्ड फ्लू है। पालमपुर और जालंधर के बाद भोपाल से आई रिपोर्ट में बर्ड फ्लू से मौत की पुष्टि हो गई है। इसके चलते पोंग बांध एरिया को सील कर दिया गया है। एक किलोमीटर क्षेत्र रेड जोन बनाया गया है। इसके अलावा 9 किलोमीटर तक का क्षेत्र सर्विलेंस जोन बनाया गया है। यही नहीं, बांध के आसपास किसी भी तरह की गतिविधि पर रोक लगा दी गई है। राजस्थान में अब तक 522 पक्षियों की मौत हो चुकी है, जिनमें 471 कौवे हैं।
हालांकि अभी तक सिर्फ सात सैंपल की ही रिपोर्ट आई है। इनमें बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। सोमवार को प्रदेश के छह जिलों में 140 कौवों ने दम तोड़ा। इनमें सवाई माधोपुर में 35, बीकानेर में तिरपन, झालावाड़ में 22, बारां में 17, पाली में 9 और बांसवाड़ा में 7 की जान गई। सोमवार को राजस्थान के 12 और दौसा से बया, कोआ और बगुलों के 13 सैंपल जांच के लिए भोपाल भेजे गए थे। हालांकि इस बीच थोड़ी राहत की बात यह है कि पशुपालन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि राजस्थान में बर्ड फ्लू से हुई मौतों में सिर्फ एच फाइव इन्फ्लुएंजा ही मिला है, जो ज्यादा घातक नहीं है। इसका सबसे घातक स्ट्रेन एच फाइव एन वन है। अगर पक्षियों से ये वायरस इंसानों में चला जाए तो महामारी का रूप ले सकता है। उधर केरल के अलापुझा और कोट्टायम जिलों में बर्ड फ्लू के मामलों की पुष्टि हुई है। इसके बाद इन दोनों जिलों में पचास हजार बत्तखों को मारने के आदेश दे दिए गए हैं। राज्य के वन, पशुपालन और डेयरी विकास मंत्री के राजू ने कहा, जहां संक्रमण का पता चलेगा वहां करीब एक किलोमीटर के दायरे में सभी पक्षियों को मार दिया जाएगा। इसमें पालतू व सजावटी पक्षियों को भी शामिल किया जाएगा। वहीं राज्य के अधिकारियों के मुताबिक बर्ड फ्लू से करीब बारह हजार बत्तखों की मौत पहले ही हो चुकी है। पंचकुला के बरवाला के रायपुर रानी क्षेत्र में पिछले दो दिन में दो फार्म में ही सत्तर हजार से भी ज्यादा मुर्गियों की मौत हो गई है। फार्मों से लिए गए मृत मुर्गियों के सैंपल की जांच रिपोर्ट अब तक नहीं आई है। सूत्रों का कहना है कि महीने भर पहले कुछ पोल्ट्री फार्म में बीमारी आने लगी तो उन्होंने मुर्गियों को कहीं दूसरी जगह बेच दिया। प्रशासन व पोल्ट्री फार्म के मालिकों की ओर से मामले को दबाया गया। जनवरी को बत्तख, टिटहरी, बगुला सहित कई तिरपन मृत पाए गए। बर्ड फ्लू की आशंका के चलते इनके शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। गुजरात के प्रधान मुख्य वन संरक्षक श्यामल टीकादार का कहना है कि बर्ड फ्लू की आशंका से हमने अलर्ट घोषित किया है। रेंज वन अधिकारी ए ए चावड़ा ने बताया कि तिरपन पक्षी मृत मिले हैं, लेकिन इनकी मौत की वजह अभी स्पष्ट नहीं है। कारण जानने के लिए पशु चिकित्सा विभाग पीएम सहित कार्रवाई कर रही है। बताते चले कि हिमाचल में मछली और अंडों की बिक्री पर भी बैन लगा दिया गया है। आपको यहाँ अब ये भी जानना चाहिए कि बर्ड फ्लू क्या है और ये कैसे फैलता है। बर्ड फ्लू होने पर कफ, डायरिया, बुखार, सांस से जुड़ी दिक्कत, सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, गले में खराश, नाक बहना और बेचैनी जैसी समस्या हो सकती है। एवियन इन्फ्लुएंजा या एवियन फ्लू को बर्ड फ्लू कहते हैं। ये पक्षियों से फैलने वाला रोग है। संक्रमित पक्षी के संपर्क में आने से ये रोग इंसानों में फैलने की आशंका रहती है। मृत और जिंदा दोनों ही पक्षियों से ये संक्रमण इंसानों में फैल सकता है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.